गुड मॉर्निंग इस्टूडेंट बेटा आज हम पढ़ेंगे हिंदी इंग्लिस मैथ तो पहला सब्जेक्ट क्या है हमारा हिंदी हिंदी में हमने अभी स्वर पढ़े थे अब व्यंजन व्यंजन में अभी हमने घासे घड़ा पढ़ा था आज हम पढ़ेंगे कासे अणा त आपको ये हिंदी की कॉपी में इसी तरह लाइनों में करना है यहाँ पर क्या है कासे कबूतर इस तरह आपको अपनी सब लाइने फील करने है विटा फिर है खासे खरगोश यह आपको लाइने दिये ना इन लाइनों में आपको करना है यहाँ पर लिखना है खासे खरगोश यह ऐसे हैं खासे खरगोश यहाँ पर लिखना है आपको गासे गमला अब यह लिखना है आपको गासे घड़ी अब यहाँ पर लिखना है आपको अना खाली यहाँ पर लाइने दी हैं आपको इन लाइनों पर इस तरह से लिखना है घासे घड़ी अणा खाली ठीक है सारे बच्चे से हिंदी की कौपी में करेंगे घासे कबूतर खासे खरगोश गासे गमला घासे घड़ी और अना खाली अब हमारा नेक्स्ट सब्जेक्ट है इंग्लिश इंग्लिश में अभी हमने A for apple, B for ball, C for cat, D for dog, E for elephant, F for fish, G for grabs, H for hand, I for ice cream, J for joker, K for kite, L for lion, M for monkey, N for nan आज हम पढ़ेंगे O for owl, O for orange तो यह देखिए यह किसकी पिक्चर है औरेंज, O for orange, O for orange तो आपको यह लाइने दिये ना यह आपको यह लिखे हैं O for orange तो आपको यह थ्री लाइनों पर बनाना है ऐसे O for orange इस तरह से आपको यह थ्री लाइनों पर बनाना है यह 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 आपको डॉट दिये हैं यहां पर इस तरह से आपको यह थ्री लाइनों पर कम्प्लीट करना है ओ फॉर ओरेंज यह इसी तरह से आपको यह सब लाइनों पर करना है ओ फॉर ओरेंज तो इस तरह से आप बेटा इंग्लिश की कॉपी में ये काम करेंगे सारे बच्चे इंग्लिश की कॉपी में O4 औरेंज करेंगे आज अब हमारा math subject है math math में करेंगे अभी हमने 1 से 40 तक counting सीखी गी न आज हम सीखेंगे 41 से 50 तक counting 41 से 50 तक counting ये दिया है आपको 41, 41, 41, 41, 42, 42, 42, 43, 43, 43 44, 44, 45, 45, 45, 45, 46, 46, 46, 47, 47, 47, 48, 4, 7, 47, 4, 8, 48, 4, 8, 48, 4, 9, 49, 4, 9, 49, 5, 0, 50, 5, 0, 50. तो इसी तरह बेटा आज आपको 41 से और 50 तक काउंटिंग करनी है. ठीक है? यह डॉट दिये हैं आपको, इन डॉट पे आपको करना है. 41 से 51, 50 तक 41, 42, 42, 43, 43, 44, 44, 45, 45, 46, 47, 47, 48, 48, 49, 49, 50, 50. तो सभी बच्चे इंग्लिश का काम इंग्लिश की कॉपी में, हिंदी का काम हिंदी की और मैत का काम मैत की कॉपी में करेंगे. इसमें आपको का खागा, घा, अन, तक करना है. यह आपको हिंदी की कॉपी में करना है, इंग्लिश की कॉपी में और मैत में करना है, 41 से 50 तक. तो सभी बच्चे अपनी कॉपी में, स्कूल की कॉपी में काम करेंगे, अब काम करके वर्टसप पे सेंड करेंगे. थैंक्यू विटर, बाई.